हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, बच्चों हमने लास्ट प्रीवियस हमारे क्लास में हमने वन पर्सन वन वोट के बारे में पढ़ा था और हमने यहाँ पे एक और फीचर्स को समझा था जिसमें हमें ये बताया गया कि डेमोक्रेसी के अंदर जो हर एक इंडिविजुअल यानी कि सिटीज़न होता है उसके हर एक वोट का एक ही वैल्यू होता है। यस, जबकि हमने देखा था कि कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ पे वुमेंस को वोट नहीं, जिसमें किसी कम्युनि-, पर्टिकुलर कम्युनिटी वाले को ज़्यादा वोट देते, मतलब माना जाता है, इंपॉर्टेंस दिया जाता है, जबकि दूसरे जो, आ, जगह से बिलोंग करने वाले लोग हैं उनको उनकी वैल्यू कम है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आज हम आगे पढ़ेंगे। ये आप कार्टून देख सकते हैं जिसमें यहाँ पे बताया गया कि लास्ट में वन मैन वन वोट के बारे में आपको बताया गया है और यहाँ पर प्रिजन के अंदर यानी जेल में बैठा एक आदमी क्या सोच रहा है उसके बारे में भी बताया गया। I liked it better when I was than one man and the one vote. Yes, vote here. चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे। ये हमारा नेक्स्ट फीचर होगा जो हम पढ़ेंगे under the umbrella rule of law and respect for right. Yes, वैसे तो यहाँ पे आपको कुछ कंट्री का एग्जाम्पल दिया गया, जैसे जिम्बाब्वे के बारे में दिया गया है। इसमें बताया गया है कि जिम्बाब्वे को इंडिपेंडेंस वाइट माइनॉरिटीज से यस एटीन नाइनटीन एटीज़ में ही मिल गई थी। ठीक है, उसके बाद बताया गया है कि जो कंट्री है उसको रूल कर रही थी जानु पी एफ पार्टी। यस, और यहाँ पे बताया गया है कि ये वो पार्टी थी जिसने फ्रीडम दिलवाई थी। उनके जो लीडर्स थे, लीडर हैं रॉबर्ट मुगाबे, यस, वो कंट्री को रूल कर रहे थे तब से जब से आज़ादी मिली थी। फिर इलेक्शंस होते थे, लेकिन हमेशा यही पार्टी इलेक्शन में जीतती थी। जो प्रेसिडेंट हैं मुआब, वो काफ़ी पॉपुलर थे, यस, लेकिन वो गलत तरीका भी यूज़ करते थे इलेक्शन को जीतने के लिए। कुछ सालों तक जो उनकी गवर्नमेंट है, यस, उसने रूल किया। उस दौरान कॉन्स्टिट्यूशन को भी चेंज किया और अपनी पावर, प्रेसिडेंट की पावर बढ़ाई। यस, और उसमें आप देखेंगे वो लेस अकाउंटेबल हो गए पीपल के लिए, यानी कि कुछ भी होगा तो उसके जवाबदार प्रेसिडेंट नहीं रहेगा। तो ऐसा कुछ हुआ जिम्बाब्वे कंट्री में। यहाँ पे बताया गया है कि जब दूसरी ऑपोजिशन पार्टी फॉर्म हुई, यस, और उनके साथ विरोध हुआ, मीटिंग को डिस्टर्ब की गई, ठीक है, यहाँ पे बताया गया फिर प्रदर्शन, प्रोटेस्ट उनके खिलाफ किया गया, उनकी गवर्नमेंट के खिलाफ। यस, ओके, फिर क्या हुआ, फिर यहाँ पे दिया गया है कि वहाँ बताया गया कि there was a law that limit the right to criticise the president, यानी कि जो अमेंड कॉन्स्टिट्यूशन चेंज किया गया था उसमें एक कानून बना हुआ था। उस कानून में ये था कि आप प्रेसिडेंट को ज़्यादा विरोध, मतलब उसके प्रति विरोध नहीं कर सकते, जिसके खिल-, ज-, ज-, ये कानून के तहत ऐसा था। तो आप देख सकते हैं कि जो वहाँ पे स्ट्रगल या प्रोटेस्ट कर रहे हैं लोग, वो प्रेसिडेंट का विरोध खुलकर नहीं कर सकते हैं। टेलीविज़न और रेडियो पर किसका कंट्रोल रहता था? गवर्नमेंट का। यस, या फिर जो वहाँ की रूलिंग पार्टी थी, यानी कि टीवी या रेडियो उनके अगेंस्ट में कोई भी समाचार नहीं दे सकती थी गलत। यस, ओके, जो उन्हें अच्छा ना लगे ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पे बताया गया है there were independent newspaper, but independent newspaper भी थे, लेकिन गवर्नमेंट उनको भी क्या करती थी? यस, मैनिपुलेट करती थी, उनके जर्नलिस्ट के साथ भी बुरा व्यवहार करती थी, ऐसा अगर आप देखेंगे, ठीक है। और इवन यहाँ पे जो गवर्नमेंट है वो कोर्ट के ऑर्डर को भी मानने से इनकार कर देती है। यस, फाइनली यहाँ पे बताया गया है कि he was forced out of office in the year 2017। यह हाल का ही केस है कि 2017 में यस क्या हुआ, फाइनली उनको, उनकी पार्टी को बाय बाय कर दिया गया। तो आपने ये जिम्बाब्वे का केस पढ़ा जिसमें आपने देखा कि एक पार्टी जस्ट बिकॉज उसने फ्रीडम दिलवाई है, वो रूल कर रही है और हमेशा रूल कर रही थी, और किस तरह अपनी पावर्स को, कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करके उसने पावर बढ़ा ली थी, लोगों के लिए लेस अकाउंटेबल थे और लोग खुलकर प्रेसिडेंट का विरोध भी नहीं कर सकते थे, लेकिन फाइनली कोर्ट का विरोध और कोर्ट के अगेंस्ट में भी जाके काम कर रहे थे, जजमेंट के अगेंस्ट में, लेकिन फाइनली 2017 में यस उनको ये ऑफिस, मतलब जो भी उनका पार्टी या पोजीशन है वो छोड़ना पड़ता है। तो जिम्बाब्वे का जो एग्जाम्पल है प्यारे बच्चों, यस वो ये बताता है कि जो पॉपुलर अप्रूवल ऑफ रूलर्स है is necessary in a democracy. Yes, यानी कि ये बताया गया कि ठीक है आपने ऑब्वियसली कुछ किया, आपका इम्पोर्टेंस है, ठीक है, बट लेकिन उतना ही काफ़ी नहीं होता है कि आप आगे भी किसी पास्ट के दम पर या उसके जो भी पॉपुलर रिवॉल्ट्स आपने किए उसके बेस पर आपको आगे भी कंटिन्यू किया जाएगा, कंट्री में पावर दी जाएगी, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे आपने क्या समझा, यहाँ पे आपने समझा कि यहाँ की जो गवर्नमेंट थी जिम्बाब्वे की वो अनडेमोक्रेटिक थी, ठीक है, और जो लीडर थे वहाँ के वो ऑटोक्रेटिक्स थे। ऑटोक्रेटिक यानी कि वो वंशवाद से रूल कर रहे थे। यस, ओके, तो ये कुछ हमने यहाँ से पढ़ा। यस, अब हम आगे पढ़ेंगे। यहाँ पे बताया गया है कि if, if we wish to access a democracy it is important to look at the election. प्यारे बच्चों, अगर आपको डेमोक्रेसी देखना है कि कहाँ है तो उसके लिए आपको ये देखना होगा कि इलेक्शन हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, बट लेकिन सिर्फ इलेक्शन होना ही काफ़ी नहीं होता है। आगे भी आपको दिया गया है कि इक्वली ये भी इम्पोर्टेंट है कि बिफोर और आफ्टर इलेक्शन के बाद क्या स्टेटस है। सही बात है, ओके। यहाँ पे आगे, आगे आपको बताया गया है कि there should be sufficient room for normal political activity including political opposition in the period before election. तो आपको देखो सबको अपॉर्चुनिटी देनी पड़ती है, सबके लिए कोई ना कोई जगह होती ही है जिसमें अपोजिशन के लीडर भी होंगे, उनको भी इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलेगी। यस, आपका विरोध करने के, क्रिटिसाइज करने के लिए, ऐसे सब चीज़ें हैं।
फिर आगे आपको दिया गया है कि this require that the state should respect some basic rights of the citizen, यानी कि जो स्टेट है या फिर जो पार्टी रूलिंग में है उसको कुछ राइट्स जो हैं वो प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। They should be free to think, to have opinion, to express these in public, to form association, to protest and take political action. तो जो लोग हैं, यस, वो किसी का विरोध करने के लिए फ्री हैं, अपनी बात रखने के लिए फ्री हैं, यस, किसी के, अ, आगे प्रदर्शन करने के लिए फ्री हैं, कोई उनको सप्रेस यानी कि दबा नहीं सकता है उनकी आवाज़ को। नेक्स्ट आगे, everyone should be equal in the eye of law. कानून की नज़र में हर कोई एक जैसा है और हर एक के पास एक प्रोटेक्शन राइट मिला हुआ है, ठीक है। तो ये बच्चों हमने किसके बारे में पढ़ा? ये हमने जिम्बाब्वे कंट्री के बारे में पढ़ा, जिसमें बताया गया है कि जिम्बाब्वे में एक पार्टी जो थी उसने जस्ट फ्रीडम दिलवाया था इसलिए वो रूल कर रही थी। लेकिन क्या आप, आपने फ्रीडम दिलवा दिया इसलिए आप हमेशा रूल करेंगे, ये काफ़ी है? नो बच्चों, दिस इज़ नॉट गुड। फिर आगे बताया गया कि वो अनफेयर मीन्स ऑफ प्रैक्टिस करते थे इलेक्शन जीतने के लिए, प्रेसिडेंट को ज़्यादा पावर दे दी गई थी, कॉन्स्टिट्यूशन जो कंट्री का था उसको बार-बार चेंज कर रहे थे, प्रेसिडेंट अकाउंटेबल नहीं था, यस, और दूसरी इलीगल एक्टिविटीज़ भी वहाँ पर चल रही थी। फाइनली 2017 में पार्टी को जो पोजीशन है वो छोड़नी पड़ती है। तो जिम्बाब्वे का जो एग्जाम्पल हमने समझा वो अनडेमोक्रेटिक का है, उनके जो लीडर हैं वो ऑटोक्रेटिक हैं, वंशवाद वाले हैं, यस, किसी का एडवांटेज लेके वो आगे रूल कर रहे हैं वह, ठीक है। यहाँ पे बताया गया है कि इलेक्शन जो होता है उसमें ये भी देखना होता है कि पहले और आफ्टर क्या सिचुएशन है, यस, ओके। और फिर हमें ये भी बताया गया कि पॉलिटिकल एक्टिविटी में ऑपोजिशन का भी रोल इंपॉर्टेंट होता है, उसको भी एक पर्टिकुलर प्लेस मिलना चाहिए, यस। ऐसा नहीं कि आप उसको, उसके राइट्स को डिनाइड कर दें। सिटीज़न का भी राइट है आपके प्रति प्रोटेस्ट, विरोध या आपसे जवाब मांगने का, ऐसा भी नहीं कि स्टेट उसको इनकार कर दे देने से। तो ये सारी चीज़ें हमने जिम्बाब्वे से सीखी। अब हम आगे देख सकते हैं यहाँ पर टैंक कुछ जा रहे हैं, यस, ओके। अब हम आगे पढ़ेंगे। आगे यहाँ पे आपको एक और कंडीशन के बारे में दिया गया है, ऐसा ही कुछ एक कंडीशन, ठीक है, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं। Similarly there are some conditions that apply to the way a government is run after the election. तो एक गवर्नमेंट को कैसे इलेक्शन के बाद काम करना है उसके भी तरीके होते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ बताया गया है कि a democratic government cannot do whatever it likes simply because it has won an election. मान लो अगर कोई पार्टी इलेक्शन जीत जाती है तो ऐसा नहीं है कि जो उनके मन में आएगा वो सब चीज़ें करने लग जाएंगे, rules and regulation, fundamental rights, किसी सिटीज़न का राइट छीन लेंगे, तो ये अधिकार नहीं है।
It has to respect some basic rules. In particular, it has to respect some guarantees to the minorities. Every major decision has to go through a series of consultation. तो यहाँ बताया गया है कि माइनॉरिटीज़, माइनॉरिटीज़ का मतलब होता है जो कम आबादी के लोग हैं, जैसे बुद्धिस्ट हैं, यस, पारसी हैं, मुस्लिम हैं, तो ये सब जो हैं कम आबादी में है, इसीलिए इनको माइनॉरिटीज़ का, अ, क्लास में रखा गया है और उनको भी रिस्पेक्ट करना है, उनके भी राइट को हमें प्रोटेक्ट करना है, कोई भी पार्टी डिनाई नहीं कर सकती ऐसा। यानी कुछ चीज़ें हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन से ऑटोमेटिक हैं और उनको आपको फॉलो करना है। अगर मान लो जो रूलिंग पार्टी है उसको डिसीजन लेना भी है तो उसके लिए बैठक करवानी पड़ती है, जैसे आपने देखा होगा संसद में, है ना, ऐसा। Every office bearer has certain rights and responsibilities assigned by the constitution and the law. देखिए, ऑफिस बियरर का मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों? ऑफिस में काम करने वाला हर एक व्यक्ति। यस, जैसे आपने देखा होगा कि आपके स्कूल में हर एक टीचर के पास एक अपना सब्जेक्ट होता है जो वो पढ़ाता है या पढ़ाती है या कर आपको समझाते हैं। ऐसे ही गवर्नमेंट ऑफिस में भी देखेंगे तो मामलेदार है, कलेक्टर ऑफिस देखेंगे, फिर उसके बाद पुलिस चौकी देखेंगे, तो हर एक के डिफरेंट डिफरेंट काम करने का एरिया है ऐसा, ठीक है। और उनके पास राइट्स भी हैं। Each of this is accountable not only to the people but also to other independent officials. प्यारे बच्चों, अब मान लेते हैं कि अगर कुछ गलत होता है तो पुलिस, नेता या दूसरे लोग वो जवाबदेह हैं, आईएएस ऑफिसर भी, कलेक्टर भी जवाबदेह है, किसके लिए? पीपल के लिए। यस, इवन वो दूसरे ऑफिशियल्स को भी आंसरेबल हैं कि अगर उनसे हाई कमांड वाला कोई पूछता है कि आपने ऐसा क्यों किया, ऐसा क्यों, तो उसके लिए भी आंसरेबल हैं वो। तो बच्चों फिर आगे हम पढ़ेंगे वी, इसके बारे में हम चैप्टर नंबर 4 में ज़्यादा पढ़ेंगे। तो हमें यहाँ पे इस पैराग्राफ को पढ़ा तो क्या समझ में आया? In this we read about कि a democratic government rules within limits set by constitutional law and citizen right. जो एक गवर्नमेंट होती है, जो भी रूलिंग पार्टी होती है, यस, उनकी कुछ मर्यादाएँ होती हैं, वो अपने लाइक डिसलाइक के हिसाब से काम नहीं कर सकते हैं। यस, कॉन्स्टिट्यूशन में जो चीज़ें मेंशन है उनका पालन करते हुए आपको आगे बढ़ना है। आपको सिटीज़न के राइट्स को और दूसरे के राइट्स को यस रिस्पेक्ट करना है। तो ये हमने कुछ यहाँ पर सीखा। तो लास्ट में अब बात आती है समरी की। समरी में वापस फिर वही, तो हमें क्या पता चला डेमोक्रेसी के बारे में कि democracy is a form of government, yes, in which the rulers are elected by the people. समझ गए?
ओके, और उसमें क्या क्या आपने ऐड किया डेफिनेशन में? यस, दिस फर्स्ट पॉइंट कि रूलर्स जिनको इलेक्ट किया गया है वो डिसीजंस लेंगे। सेकंड पॉइंट क्या पढ़ा है आपने? यस, कि जो इलेक्शन है वो रियल फेयर और अपॉर्चुनिटी ऑफर करना चाहिए रूलर्स को, यानी पीपल्स को, यस, और रूलर्स को। फिर थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट ये था कि हर एक को अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, यस, और इक्वल बेसिस पे मिलना चाहिए, चाहे वो विन करने की हो चाहे वो लूज करने की हो। फिर last point, yes, the exercise of this choice lead to a government limited by basic rules of the constitution and citizen right. जो लास्ट में आपने पढ़ा यहाँ पे दिस वन कि गवर्नमेंट्स की पावर जो है लिमिटेड है, यस, उनको रिस्पेक्ट करना होगा कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा प्रोवाइड किए गए, अ, रूल्स को, यस, और सिटीजन के राइट को रिस्पेक्ट करना होगा। तो ये कुछ आपने कंप्लीट मीनिंग पढ़ा डेमोक्रेसी का, ठीक है। ये एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है तो आप इसको अच्छे से पढ़ें। ओके, अब नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा जो क्लास है उसमें वापस एक सेक्शन चालू हो गया है कि वाई डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी क्यों। तो वापस यहाँ पे डिबेट है कि भाई डेमोक्रेसी क्यों अच्छी है दूसरे गवर्नमेंट से, तो उसके बारे में वापस कन्वर्सेशन चल रहा है क्लास में। चलिए कन्वर्सेशन को पढ़ के मज़ा लेते हैं। जैसे कि योलोंदा, उसने क्या कहा कि हम डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं, all over the world people want democracy, सबको डेमोक्रेसी चाहिए। यस, जो कंट्री डेमोक्रेटिक नहीं थी अब वो डेमोक्रेटिक बन रही हैं। यस, और सब जो लोग हैं वो डेमोक्रेसी को बहुत ही अच्छा मानते हैं। क्या इसके ऊपर डिबेट करना बनता है? तो इसके आगे यस, यहाँ पे एक जो बच्चा है जिसका नाम तंकनी है, तंकनी, उसने क्या कहा? यस,
ठीक है, अभी तो लेके जा रहा हूँ।
ओके प्यारे बच्चों, अब हम आगे पढ़ेंगे। आगे यहाँ पे बताया गया है कि तंकनी, यस, उस बच्चे का क्या कहा उस बच्चे ने, ये बोला कि जो मैडम लैंगडॉन ने कहा था, क्या कहा था मैडम लैंगडॉन ने? यस, कि जो चीज़ फेमस हो हम उसको ऐसे ही एक्सेप्ट नहीं कर सकते, यस, वो गलत भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो दूसरी बच्ची है, यस, जेनी, उसने क्या कहा? यस, वो गलत हो सकता है। यस, फिर आगे बताया गया है कि what has democracy brought to our country, यानी कि क्या मतलब होगा इसका कि डेमोक्रेसी हमारी कंट्री के लिए क्या लेके आया है, क्योंकि सेवन डिकेड्स का मतलब, एक डिकेड का मतलब होता है टेन ईयर्स, तो सेवन डिकेड का मतलब होता है यस सेवेंटी सालों में डेमोक्रेसी है तो हमारी कंट्री में क्या आया है? सिर्फ और सिर्फ गरीबी। क्या बताया गया है? गरीबी। तो चलिए देखते हैं फिर रिबंग जो बच्चा है वो आगे क्या बोलता है।
पर डेमोक्रेसी का इससे क्या करना है गरीबी? यस, डेमोक्रेसी है इसलिए गरीबी है कि गरीबी है इसलिए डेमोक्रेसी है? तो ये कुछ क्वेश्चन है जो आपस में वो कर रहे हैं। अब जेनी उसका जवाब देती है, क्या है कि जैसा भी लगे दोनों में क्या अंतर है, बात तो एक ही है, गरीबी है, ठीक है। फिर यहाँ पे आगे क्या बोलती है कि द पॉइंट इज दैट कि this can't be the best form of government, यानी कि ये best form of government democracy नहीं है। Democracy is all about chaos, chaos मतलब चूज करना, stability, corruption, yes, hypocrisies, yes, politicians fight among themselves. तो वाकई में बच्चों ये तो आप रोज़मर्रा की लाइफ में न्यूज़ में सुनते ही होंगे, जहाँ पे करप्शन बढ़ रहा है, एक गवर्नमेंट बदल के दूसरी गवर्नमेंट आ रही है, स्टेबल नहीं है, तो ये सारी चीज़ें। तो जेनी का मतलब ये है कि डेमोक्रेसी में ऐसा होता है, तो वो उसके डीमेरिट्स बता रही है, ठीक है। पोएमोन क्या बोल, क्या बोलता है बच्चा, यहाँ पे बोलता है so what should we have instead, यानी कि डेमोक्रेसी की जगह हमें क्या होना चाहिए, क्या हमें वापस ब्रिटिश रूल चलाना चाहिए या फिर जहाँ पर किंग रूल करते थे वो फॉलो करना चाहिए। तो वहाँ पे जो रोज़ नाम की लड़की है उसने क्या बताया कि मुझे तो नहीं पता, बट मुझे ऐसा लगता है कि कंट्री को एक स्ट्रॉन्ग लीडर की ज़रूरत है। यस, एक ऐसा स्ट्रॉन्ग लीडर जो डिसीजंस ले सके, सब चीज़ें संभाल सके। यस, सचमुच में तो कंट्री कितनी, मतलब कंट्री का कितना भला हो जाएगा, करप्शन ख़त्म हो जाएगा। फिर यहाँ पे कोई बोलता है इसका मतलब तुम किसकी बात कर रहे हो, डिक्टेटरशिप की। किसकी? डिक्टेटरशिप की। मतलब कोई होगा जो कंट्री को हैंडल करे, संभाले, इसका मतलब वो तो डिक्टेटरशिप होगा जो अपने मन से काम करेगा। यस, फिर वहाँ पे एक बच्चे ने बोला, क्या बोला उस बच्चे ने, बच्चे ने बोला होय ने, यस, कि what if that person start using all this powers for himself and family, what if he is corrupted himself. अगर मान लो ऐसा एक आदमी आप जिसके बारे में सोच रहे हो वो खुद करप्टेड हो, खुद रिश्वत लेता हो, खुद गलत हो, तो वो आदमी कितनी तबाही मचा सकता है। तो रोज़ क्या बोलती है, रोज़ ये बोलती है कि I am speaking only for the honest, sincere and strong leader. एक सच्चे ईमानदार लीडर के बारे में मैं तो बोल रही थी। अच्छा, फिर होई क्या बोलता है, यस, यहाँ पे बताया गया है कि but that is not fair, मतलब ये सही नहीं है, एक आदमी ऐसा हो ही नहीं सकता। You are comparing a real democracy with an ideal dictatorship. Ideal dictatorship का मतलब है कि यहाँ पे इनको एक ऐसा आदमी चाहिए जो सारे डिसीजंस ले और वो एक डिक्टेटरशिप का पार्ट होगा। तो we should compare on ideal with an ideal, real with an real. तो यहाँ पे उसने बता दिया कि जो चीज़ें आप सोचते हो उसको सोच के साथ ही कंपेयर करो, जो चीज़ें सही सचमुच में उनको सचमुच के साथ कंपेयर करो। यस, जैसे कुछ बातों का सिर्फ सोचना ही पॉसिबल हो पाता है, करना इम्पॉसिबल होता है। जो चीज़ें कर ले, कर पाना पॉसिबल होता है उन्हीं के बारे में ज़्यादा सोचना चाहिए। यस, तो ये कुछ तरह का यहाँ पे बिहेवियर चला, मतलब कन्वर्सेशन चला। तो फाइनली वो लोग डिसाइड कर रहे हैं कि भाई कौन सा सिस्टम जो है वो बेस्ट है? क्या डेमोक्रेसी सबसे बेस्ट है? तो बच्चों, हम इसी क्लास में इसके बारे में पढ़ेंगे कि why democracy is the best form of government, लेकिन ये हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, ओके।